असलाम अलेकुम। आज मैं आपको बताऊंगी कैसे बिनाए जाती हैं। इसके लिए मुझे इंग्रीडियन्स चाहिए हैं। इसे मैं यह दो बड़े मक चेने की डाली उसके रही हो। इसे मैंने आदे किंडी के लिए बहले फिगो दिया था। अब मैंने इसका पनी फैंक दिया है। आदे किलो चिकन एट कर रही हो। मैं इसमें थोड़ा सा बरी कुटा बहरा देनिया। चार अज़त हरी मिर्च एक बड़े साइस का ट्रमाटर। वन टी स्पून इसमें गरम मसाला। हाफ टी स्पून काली मिर्च एंड फुल टेबल स्पून जीरा स्वेट जीरा। वन टेबल स्पून इसमें मैं रचली पाउडर यूज कर रही हो। हाफ टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर और हजबे जाइका नमक। थोड़ा सा जिंजर अद्रक बरीकुटा हुआ। चार से पांच लेस्टन के जेवे यूज कर रही हो। दो मीडियम साइस की में प्यास यूज कर रही हो। दो इसमें अंडे और एक मग पानी इन सब शीजों को बॉल करने के लिए। एक बटन लोगी मैं इसके अंदर ही भीगी वी चने की डाल दाल दोंगी सारी प्यास लेस्टन अद्रक। हरी मिर्च और टमाटर। अल्ट स्पाइस्ट। होट स्पाइस्ट। चिकन और एक मग पानी अद्रक। अब तेज आज पे मैं इसे बॉलोने के लिए रख दो गी। अब यह फ्लेम पे मैंने अभी से तक पतने के लिए रखती है। जब यह बॉलाना शुरू जाएगा थाएगा अभी लोग प्लेम कर देंगे। पूरे तीन मिंट के बाद ये बोईलोना शुरू हो गया है अब में इसके नीचे मीडियम फ्रेम कर दोगी और इसे पकने के लिए रख दोगी जब चिकन गल जाएगा तो फिर हम निकाल देंगे अलग कर देंगे और जो बाकी मिक्स्चर है उसे हम गलने के लिए रख देंग ना ना जिस एक जाएगा ड़ा हाँ राख दोगी तो तो इसमें छीकन इमाने निकाल रही है और गल गया था अब मैं इसका ठुकन लगा के रख दोगी तब तक पानी भी ड्राय हो जाएगा और दाल भी बेनाएगे पानी फट्टली उसके रख देंगा हो जाएगा तो हम पानिया इस तब ड्राइन होना शुरू हो गया अब मैं अब इस पी अंदर ये पॉरियंडर लीफ्स दिनिये कापते आट कर दोंगी जुमें ने बार एक बार एक बार एक कट कर लिये थे अब इसमें थोड़ा वह तो पानी है इसका नमक टेस्ट कर लेते हैं इसमें थोड़ा सा नमक कर देंगे इसके इंदर फ़र टी स्पून आप अपने जायकी के मतापते पानी तक दीबन फुष्ट हो गया मैं थुला बन कर दोंगी फ़रा इसको मुस्टराइज रखें मैंने बारb भावल यहां वियो शेकंस निए लिए के जर्याम पाप्र आडिए में निए थे लिए अदिए मिख्ण मुआ दयां यह बोल्स बना लिए अब मैं आपकी बना लोगी है हुआ है कि मैं से अधर में चूटी बना चुकिया है और इसे बारी-बारी में इसके गोल्स बना कर लोगी एक बें जुटे ने टिक्की ढाल लो कि आपने के डे चीक थी कहा हूँ क्युक्ति तिक्की के पहले एंडे में डिप करें चैटले आप सेटेक आपके जाएं बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने से कुकिंग होल में डाल के रख दिया था अब मैं इसकी साइड बदल दोगी बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने साइड बदल दी गया है इस तना ही जलती नहीं है और साथ साथ इसका प्लेम पर दोगी और शामी टिकी बनके त्यार है इसकी फ्लेम मैंने बन थत दी है यह मैं निकाल लूँगी ए इसकी बिल्कुल निकाल दोगी प्लेट में भीच्च्छा लिए उसमें बाकी कुपिंग अजब भूजब हो जाएगा इसकी मैंने आज आज आपको इसी रेसीपी बताई आप आपको पसंद आएगी आपके जो आपको ज़्यादा मुनासिब लगे आपको मेरे वीडियो पसंदा है तो से लाइक करें इसे शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वचिंग अलाहाफिज